हलो, गुड मॉर्निंग ओल अफ यू, सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, मैं विवेक कुमार, यूवी कमपेटिसन चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ, मेरे प्यारे साथियों, रोजाना की तरह मैं लेकर हजिरू डेली करंट अपेर्स जी के, जो क ये आपका हिंदी और इंग्लिश लेंग्वेज में अपडेट्स है, साथियों, आज 16 फर्वारी 2019 वार सनिवार की हम बात करते हैं, मेरे प्यारे साथियों, डेली करंट अपेर्स के लिए, यदि आपने हमारा चैनल यूवी कमपेटिसन सब्क्राइब नहीं किया है, तो य पैल आइकन दवाना ना भूले, जिससे आपको हमारे द्वारा दिएगे अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे, इसके साथ ही यदि आप राजस्तान जीके और मेकिनिकल इंजिनेरिंग पढ़ने की इच्छा रखते हैं, तो उसके लिए अनकेडमी एप पर मुझे फ समाचारों की, Following the attack in Jammu and Qasmeer's Pulwama that left 44 CRPF personal dead, India has withdrawn the MFN most favored nations that it had granted to Pakistan. जammu Qasmeer के पुलवामा में हमले में CRPF के 44 जवानों के मारे जाने के बाद, भारत ने पाकिस्तान को दिया गया most favored nation का दर्जा वापिस ले लिया है. बिहार के मुख्य मंत्री नितिस कुमार अनौंस्ट ए युनिवर्सल ओल्ड एज पैंसन स्कीम नेम्ड मुख्य मंत्री व्रद्दा पैंसन यूजना, irrespective for all caste, community, religion, expect for those who are retired from government organizations. बिहार के मुख्य मंत्री नितिस कुमार ने मुख्या व्रद्दा पैंसन यूजना नामक एक सार्व भूमित व्रद्दा व्यस्ता पैंसन यूजना की गोश्णा की है. यह सरकारी संगठोनों से सेवा निवरत होने वाले लोगों को छोड़ कर सभी जाती, समुदाय, धर्म के लिए जिम्मेदार है. Next, the Indian Government has signed a deal with the U.S. under Fast Track Procurement to avail the Indian Army with 72,400 new SIG Sugar Assault Rifles, which will overhaul the Army's inventory of Frontline Rifles. भारत सरकार ने भारतिय सेना को 22,400 नई SIG Sawyer Assault Rifles प्रदान करने के लिए Fast Track Procurement के तहत अमेरिका के साथ एक समझोते पर हस्ताक्षर किये है, जो सीमावरती राइफलों की सेना की सूची की काया पलट करेगा. Next, India and the United States held India-U.S. Commercial Dialogue and India-U.S. CEO Forum in New Delhi. Union Minister for Commerce and Industry and Civil Aviation, Suresh Prabhu, chaired the meeting. बारत और अमेरिका ने नई दिल्ली में बारत-U.S. वानिजी एक समवाद और भारत-U.S. CEO Forum आयुजद किया. केंद्रे वानिजी और उद्धोग और नागरिक उड्डियन मंत्री, Suresh Prabhu ने बैठक की अध्यक्सता किया. Next, Pradhan Mantri Shram Yogi Mandhan was rolled out by the Ministry of Labour and Employment from 15 February 2019. The scheme announced in the Antrim budget was notified by the Ministry recently. प्रधान मंत्री Shram Yogi Mandhan को 15 फरवारी 2019 से Shram और रोजगार मंत्राल्य द्वारा शुरू किया गया है. Antrim budget में गोसित योजना को हाल ही में मंत्राल्य द्वारा अधिस उचित किया गया है. देश के असंगटित छेत्र में 42 करोड स्रमकों के सामिल होने का अनुमान है. अज़े बात करते हैं Appointments न्युक्तियों की. Appointments Committee of Cabinet, ACC has appointed Senior IRS Officer Pramodh Chandra Modi at Chairman of Central Board of Direct Taxes, CBDT. Cabinet की न्युक्ति समिक्ती ने वरिष्ट IRS अधिकारी Pramodh Chandra Modi को केंद्रिय परत्यक्ष करबोर्ड का अध्यक्ष न्युक्त किया है. वे सुसील चंद्रा का इस्थान लेंगे जिनने हाल ही में चुनाव न्युक्त किया था. Next, President Ramnath Covind appointed Central Board of Direct Taxes CBDT Chairman Sushil Chandra as an Election Commissioner. The post had fallen vacant after the appointment of the election commissioner Sunil Aroda as chief election commissioner on supernation of his predecessor O.P. Rawat in December 2018. रामनात कोविंद में केंद्रिय प्रत्यक्ष करबोर्ड के अध्यक्ष सुसील चंद्रा को चुनाव आयुक्त न्युक्त किया है. December 2018 में अपने पूर्वे वर्ती O.P. रावत के अतिरेक पर मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में तत्कालीन चुनाव आयुक्त सुनील अरोडा की न्युक्ती के बाद यह पद खाली हो गया था. अब यह बात करते हैं International News अंतराष्टे समाचारों की. NASA announced that its opportunity rover mission is complete after the rover failed to respond despite repeated trials since August 2018. The Space Agency inferred that a planet enrolling dust storm cut off communications with opportunity on June 10, 2018, disabling its solar panels from storing power. NASA ने गोष्णा किये कि rover द्वारा अगस्त 2018 से बार बार परिक्षण के बावजूद जवाब देने में विफल होने के बाद उसका opportunity rover mission समाप्त हो गया है. अंतरिक्ष एजन्सी ना अनुमान लगाया है कि 10 जूद 2018 को एक ग्रह घेराबंदी वाले धूल के तूफ़ा ने opportunity के साथ संचार को काट दिया है. इसके सौर पैनलों को उर्जा के भंडारन से अक्षम कर दिया. तब से नासा ने 830 से अधिक अनुत रित बचाव आदेशों को प्रसारित किया है. Next or Last News The Government of India, Government of Himachal Pradis and the World Bank signed a $40 million loan agreement to help bring clean and reliable drinking water to the citizens of the greater Simla area who have been facing severe water shortage and water borne epidemics over their last few years. बारत सरकार, इमाचल प्रदिश सरकार और विशु बैंक ने greater Simla चित्र के नाज़िकों को स्वच्च और विश्वस्नी पेजल प्रदान करने में मदद करने के लिए $40 million के रिन समझोते पर हस्ताक्चर किये हैं. यह पिछले कुछ वर्सों में पानी की गंभीर कमी और जल जनन की मामारी का सामना कर रहे हैं. तो मेरे प्यारे सातियों यह थे आज के मुक्के समझार जो कि आपका current affairs हैं. यदि आपको हमारे वीडियोज पसंद आते हैं तो like करें. जो भी आपकी query हैं, जो भी questions हैं वो comment box में डालें. UV competition channel को और हमारे वीडियोज को share करना ना भूलें. और साथ की साथ UV competition channel को subscribe जरूर करें. Thank you so much, धन्यवाद आपका दिन सुभू.